तो चलो प्यारे बचेव इस वाले question को देखो इसमें क्या कहा जा रहा है कि अगर अपने पास यहां पर एक nucleus है और इस nucleus को में represent करता हूं यह nucleus is that mass को nucleus के mass को इसे denote कर किया जा रहा हूँ MP और MN during the mass of proton and neutron तो binding energy of the binding energy in mega electron गो बाइंडिंग एनर्जी कैसे निकालते हैं मासटीपक्त मुल्टीप्लाइड वाई सी का स्प έर डिल्टा है तो मास आप यहाँ से रिएक्टेंट माइनसं यहां से मास्ताफ प्रोड़क्ट टिक है और यहां से सी का मासदिबेक्ट का से निकाल तो यहां से अब तुम देखोगे रिक्टेंट और प्रोड़क्ट की बात करोगे तो सी आप यहां पर आजाएगा मासव यहां पर मास आप नुकली Timsh आफ राएंस यहां से हमेशा मास अप्रेक्टेंट अधिक होगा क्योंकि कुछ एनर्जी जो हो convert हो जाएगी तो mass of nucleons minus यहाँ से minus mass of nucleus mass of nucleus तो यहाँ पर nucleus का mass और इन सम में मैं c से multiply कर दूँगा तो हो जाएगा तो mass of nucleons जब छोटे-छोटे nucleons होते हैं जिनते nucleus बनती है तो mass of nucleons mass of reactants is always greater than always greater than mass of nucleus है कि कुछ mass defect आ जाता जिसे energy convert होती है energy मिलती है मैं ठीक है तो mass अम निक्लियांस कितना हो जाएगा तो mass अम निक्लियांस जो है अगर ये x x यहां से z a है तो mass अब proton ठीक है मास अब यहां से proton और mass अब proton प्लस यहां से a minus z यहां से a minus z neutron होगा that is mass of neutron में से minus कर दो mass of nucleus mass of nucleus यहां से represent कर रहे हो तुम maz से और इन सभी में c से multiply कर दोगे तो तुम्हें यहां से binding energy calculation मिल जाएगी मतलब यह option अपना सही मिल जाता है थेंक यू